Good morning everyone, welcome to civil services study. ये प्रैक्टिस सेट नंबर 219 है UPPSC के लिए हैं। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम मॉडर्न हिस्ट्री के प्रश्नों पर। इस टेस्ट सीरीज़ की आप पेड सीरीज़ प्राप्त कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर है, उस पर कॉल या WhatsApp करके, जिसमें मिलेंगे आपको फुल टेस्ट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन इससे पहले कल जो टेस्ट डाला था वो भी मॉडर्न हिस्ट्री का ही था UPPSC के लिए। उसमें एक है क्वेश्चन नंबर वन, उसमें कुछ प्रिंटिंग मिस्टेक है, उसको देखते हैं पहले। तो ये वो प्रश्न था, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में निम्नलिखित में से किसने हिस्सा लिया था? महात्मा गांधी, सरोजिनी नायडू, घनश्याम दास बिड़ला, मदन मोहन मालवीय। तो महात्मा गांधी भी थे, घनश्याम दास बिड़ला भी थे, मदन मोहन मालवीय और एनी सरोजनी नायडू ने भी, ठीक है। इनके अलावा एनी बेसेंट होती तो उन्होंने भी दूसरे गोलमेज सम्मेलन में हिस्सा लिया था, ठीक है। इन सभी ने लिया था। तो डी है इसका आंसर वन टू थ्री फोर। ये प्रश्न इस तरह से भी अलग से पूछा जाता है कि कांग्रेस की तरफ से दूसरे गोलमेज सम्मेलन में प्रतिनिधि के रूप में किसने हिस्सा लिया था। तो कभी-कभी तो मतलब ए बी सी डी करके ऑप्शन दे जाते हैं, तो महात्मा गांधी से कट जाता है, पूरा करेक्ट हो जाता है। लेकिन यहाँ जो है स्टेटमेंट बनाकर पूछा है, मतलब केवल एक, केवल दो, केवल तीन। तो इन सभी ने गांधी जी, सरोजिनी नायडू, घनश्याम दास बिड़ला, मदन मोहन मालवीय, इन्होंने दूसरे गोलमेज सम्मेलन में हिस्सा लिया था, ठीक है। डी है इसका आंसर वन टू थ्री। तो कल के टेस्ट में हमने क्या कर दिया, सरोजिनी नायडू को एलिमिनेट कर दिया है, जो कि गलत है, ठीक है। उसको वैसे डिलीट कर दिया उस प्रश्न को। तो दूसरे गोलमेज सम्मेलन में जो गांधी जी गए थे वो राजपूताना नामक जहाज से गए थे वहाँ पर, और इसमें महादेव देसाई, मदन मोहन मालवीय, घनश्याम दास बिड़ला और मीरा बेन भी थी। और इस सम्मेलन में सरोजिनी नायडू, एनी बेसेंट ने भी भाग लिया था, जिसमें महिलाओं का नेतृत्व किसने किया था? एनी बेसेंट ने किया था। याद रखिएगा, सरोजिनी नायडू भी शामिल थी और एनी बेसेंट भी और मीरा बेन। अब स्टार्ट करते हैं। अब आ जाइए प्रैक्टिस सेट नंबर 219 के क्वेश्चन नंबर वन पर। निम्नलिखित में से कौन से लॉर्ड रिपन के काल से संबंधित हैं? ऐसे प्रश्न कर लेते हैं एग्जाम में कि कौन सी घटना लॉर्ड रिपन के काल में हुई, लॉर्ड लिटन के काल में हुई, लॉर्ड कॉर्नवालिस के काल में, वेलेजली के काल में, चेम्सफोर्ड के काल में। तो इल्बर्ट बिल विवाद अठारह सौ इक्यासी का प्रथम फैक्ट्री अधिनियम, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, ये तो लॉर्ड लिटन ने कई बार बताया होगा आपको। इल्बर्ट बिल विवाद अठारह सौ बयासी का, अठारह सौ इक्यासी का प्रथम फैक्ट्री अधिनियम, तो सी हो जाएगा इसका आंसर। कुछ पूछना हो तो UPPSC सिविल सर्विसेज से रिलेटेड या स्टेट PCS से इस नंबर पर कॉल या WhatsApp आप कर सकते हो। तो इल्बर्ट बिल विवाद अठारह सौ बयासी का रिपन के समय में हुआ, अठारह सौ इक्यासी का पहला फैक्ट्री अधिनियम भी रिपन के समय में, जबकि वर्नाकुलर प्रेस एक्ट 1878 का वो लिटन के समय में लगाया गया था, लाया गया था। और इस अधिनियम द्वारा भारतीय भाषा में समाचार पत्रों को प्रतिबंधित कर दिया गया और इस एक्ट को अठारह सौ बयासी में रिपन ने समाप्त कर दिया, ठीक है। रिपन ने समाप्त कर दिया था इसको, लिपन के लिटन के समय में लाया गया था और बाकी सब रिपन के समय में हुए।
वहाँ होना समाप्त होने की बात हो रही है। चलिए दूसरा प्रश्न है, गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी के सदस्य बनने वाले प्रथम भारतीय निम्नलिखित में से कौन थे? कौन थे? गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी के सदस्य बनने वाले पहले भारतीय थे सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा। तो सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी के पहले सदस्य थे। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। असहयोग आंदोलन के दौरान बॉम्बे क्रॉनिकल ने ब्रिटिश अत्याचारों की निंदा की थी। आपको बताना है कि इसके संपादक निम्नलिखित में से कौन थे? इसके संपादक थे B G Horniman, option number B. तो ब्रिटिश अत्याचार की निंदा करने के कारण बी जी हार्नीमैन को देश छोड़ने का आदेश दिया गया था और वे जो है बॉम्बे क्रॉनिकल के संपादक थे। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कोलकाता विश्वविद्यालय की प्रथम स्नातक महिला कौन थी जिन्होंने 1890 में कांग्रेस को संबोधित किया? कौन थी वो? कादम्बिनी गांगुली। तो कादम्बिनी गांगुली कोलकाता विश्वविद्यालय से स्नातक करने वाली प्रथम महिला थी। उन्होंने 1890 में कांग्रेस को संबोधित किया था। नंबर फाइव पर आ जाइए। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का प्रथम सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ था? भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का पहला सम्मेलन आयोजित हुआ था कानपुर में। तो भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का पहला सम्मेलन 1925 में कानपुर में आयोजित हुआ था। एक प्रश्न पूछा जाता है कि 1925 में हुए कानपुर में इंडियन नेशनल कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? सरोजनी नायडू ने की थी। नंबर सिक्स पर आ जाइए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उत्तर प्रदेश में कुल कितने सम्मेलन आयोजित हुए? कुल नौ सम्मेलन आयोजित हुए। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन उत्तर प्रदेश में जो है नौ बार हुए, जिसमें तीन बार इलाहाबाद में, तीन बार लखनऊ में एवं इसके अतिरिक्त बनारस में, कानपुर में, मेरठ में भी यह अधिवेशन जो है आयोजित किए गए। इलाहाबाद में अठारह सौ अठासी में, अठारह सौ बयानवे, उन्नीस सौ दस में, लखनऊ की बात करें अठारह सौ निन्यानवे में, उन्नीस सौ सोलह में, उन्नीस सौ छत्तीस में, बनारस में उन्नीस सौ पाँच में, कानपुर में उन्नीस सौ पच्चीस, एनी बेसेंट ने अध्यक्षता की, सॉरी सरोजनी नायडू ने अध्यक्षता की, ठीक है, और मेरठ में उन्नीस सौ छियालीस में आयोजित हुए। नंबर सेवन पर आ जाइए। श्रीमद् भगवत गीता के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक। तो गीता रहस्य के लेखक हैं लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, ये पढ़ा होगा आपने। नंबर एट पर आ जाइए। उत्तर प्रदेश किसान सभा 1918 का गठन निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया गया?
किसके द्वारा किया गया? गौरी शंकर मिश्र। तो अवध क्षेत्र में किसानों को जमींदारों और तालुकदारों के शोषण के विरुद्ध संगठित करने का प्रयास होम रूल लीग के कार्यकर्ताओं ने किया। अठा उन्नीस सौ अठारह में गौरी शंकर मिश्र, इंद्र नारायण द्विवेदी तथा मदन मोहन मालवीय जी के प्रयासों से उत्तर प्रदेश किसान सभा का गठन किया गया। तो सही उत्तर वहाँ पर क्या हो जाएगा? गौरी शंकर मिश्र, क्योंकि वही ऑप्शन में। क्वेश्चन नंबर नाइन, असहयोग आंदोलन से रिलेटेड है। असहयोग आंदोलन के दौरान कौन सी रणनीति कांग्रेस द्वारा अपनाई गई थी? उपाधियों का अंत करना, मतदान का बहिष्कार, सरकारी विद्यालयों और नौकरियों का बहिष्कार, अदालतों का बहिष्कार। ये सारी रणनीति अपनाई थी, ठीक है। डी है इसका आंसर उपरोक्त सभी। तो उपर्युक्त सभी कार्यवाहियाँ आंदोलन के दौरान कांग्रेस रणनीति का अंग थी। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। कांग्रेस के अंदर पूर्ण स्वराज की मांग को तीव्र करने के लिए इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना की गई। निम्नलिखित में से कौन से व्यक्ति इससे जुड़े थे? जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, श्रीनिवास अयंगर और सत्यमूर्ति। बताइए। वन टू थ्री फोर में बताइए, सभी थे ये। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, श्रीनिवास अयंगर, सत्यमूर्ति एवं शरत चंद्र बोस जैसे नेताओं ने कांग्रेस के भीतर इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना की। दसवां प्रश्न है, दलित उत्थान के लिए आत्मगौरव आंदोलन का प्रारंभ निम्नलिखित में से किसने किया था? किसने किया था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इसका उत्तर नहीं है, टी के माधवन भी इसका उत्तर नहीं है। इसका उत्तर है option number C, E V Ramaswamy Naicker. Tamil Nadu में 1921 में आत्मगौरव आंदोलन का प्रारंभ किया इन्होंने। नंबर पर नंबर इलेवन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा या से आर्य समाज के प्रमुख सिद्धांत हैं? वेदों की सर्वोच्चता, पुनर्जन्म में विश्वास करना, बहुदेववाद को स्वीकार करना, बाल विवाह, बहु विवाह का विरोध करना। सही उत्तर चुनिए। वेदों की सर्वोच्चता, वेदों की ओर लोटो भी बोलता है। आर्य समाज के संस्थापक स्वामी दयानंद सरस्वती, पुनर्जन्म में विश्वास करता है आर्य समाज, बाल विवाह बहु विवाह का विरोध करता है आर्य समाज, लेकिन नहीं करता तो बहुदेववाद को स्वीकार नहीं करता आर्य समाज। तो क्या थर्ड को एलिमिनेट करके हमारा आंसर निकलेगा? यहाँ थर्ड है, यहाँ थर्ड है, फिफ्टी परसेंट कट जाएगा, वन टू फोर। तो आर्य समाज वेदों की सर्वोच्चता को स्वीकारता है, पुनर्जन्म में विश्वास करता है, एकेश्वरवाद को मानता है और बाल विवाह और बहुदेववाद का विरोध करता है। ठीक है, एकेश्वरवाद को मानता है, ना कि बहुदेववाद को। एक ईश्वर है इस पृथ्वी का सृष्टा, सृष्टिकर्ता। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अंतर्गत बजट पर संकल्प रखने का प्रस्ताव प्रदान किया गया? 1909 के अधिनियम के द्वारा। मार्ले मिंटो भी बोलते हैं ना इसको। तो 1909 के अधिनियम को मार्ले मिंटो सुधार के नाम से भी जाना जाता है। बजट पर संकल्प रखने का अधिकार 1909 के इसी अधिनियम द्वारा दिया गया। नंबर थर्टीन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस बैंक का उद्घाटन महात्मा गांधी जी के द्वारा किया गया था? Union Bank of India, option number D. तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना 1919 में बम्बई में की गई थी और महात्मा गांधी ने किया था इसका उद्घाटन। जलियांवाला बाग नरसंहार के तुरंत पहले घटित घटना कौन सी है, इनमें से बताना है। जलियांवाला बाग नरसंहार के तुरंत पूर्व घटित घटना, जलियांवाला बाग हत्याकांड जो कि हुआ था तेरह अप्रैल 1919 को, तो तुरंत इसके पहले साइमन कमीशन तो हो नहीं सकता, 1927 है। सांप्रदायिक अवार्ड या कॉमनल अवार्ड 1932 की हो गई, ये रोलेट एक्ट ही है, ठीक है, बी है इसका आंसर। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड के तुरंत पूर्व रोलेट एक्ट की घटना हुई थी और वो पहले वाला असहयोग आंदोलन बीस इक्कीस का है। तो चौरी चौरा की घटना पंद्रहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस जिले में हुई थी? सभी को पता होगा इसका उत्तर, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में। तो चौरी चौरा घटना उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले से संबंध रखती है। इस कस्बे में हुआ क्या था, चार फरवरी 1922 को एक हिंसक घटना घटित हुई थी। किसानों की भीड़ ने यहाँ के एक पुलिस स्टेशन में आग लगा दी थी, जिसके कारण हुआ क्या था, बाईस पुलिसकर्मियों की मौत हो गई थी। इस घटना को देखकर महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन यानी नॉन कॉपरेशन मूवमेंट 1920-22 को जो है वापस ले लिया था। ठीक है, असहयोग आंदोलन कब तक, 20 से 22, कहीं कहीं 21 भी लिखा है, 20 21। नंबर 16 पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे, दो स्टेटमेंट के साथ बताइए कौन सा करेक्ट है। गांधी जी ने ब्रिटिश सरकार के खिलाफ 1 अगस्त 1920 को असहयोग आंदोलन शुरू किया था। असहयोग आंदोलन की समाप्ति ने किया क्या, कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच दरार पैदा कर दी। क्या ऐसा हुआ था? बिल्कुल हुआ था, ये करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। तो असहयोग आंदोलन की अचानक समाप्ति से खिलाफत आंदोलन के नेताओं का कांग्रेस के नेतृत्व वाले राष्ट्रीय आंदोलनों से मोहभंग हो गया और फलस्वरूप हुआ क्या, कांग्रेस और मुस्लिम लीग के नेताओं के बीच दरार पैदा हो गई। नंबर 17 पर आ जाइए। कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना किसके नेतृत्व में की गई थी? किसके नेतृत्व में की गई थी? जयप्रकाश नारायण हो गए और एक हो गए आचार्य नरेंद्र देव। तो 1934 में आचार्य नरेंद्र देव और जयप्रकाश नारायण के नेतृत्व में कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना हुई थी। क्वेश्चन नंबर 18 पर आ जाइए। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान स्वामी सहजानंद सरस्वती का संबंध किससे था? प्रश्न इंपॉर्टेंट है और UPPSC का फेवरेट है। इसका उत्तर है किसान संगठन।
तो 1936 में स्वामी सहजानंद सरस्वती की अध्यक्षता में पहला अखिल भारतीय किसान संगठन बना। नंबर 19 पर आ जाइए, मुस्लिम लीग के द्वारा पाकिस्तान के नाम से अलग राज्य बनाने की मांग करने वाला प्रस्ताव किस वर्ष पारित किया गया? वर्ष 1940 में। तो वर्ष 1940 में मुस्लिम लीग ने एक प्रस्ताव पारित करके मांग की कि स्वाधीनता के बाद देश के दो हिस्से कर दिए जाएं, पाकिस्तान नाम का एक अलग राज्य बनाया जाए। बीसवां प्रश्न है, अंतिम प्रश्न है, अक्टूबर 1940 में गांधी जी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह प्रारंभ किया। आपको बताना है कि गांधी जी ने प्रथम सत्याग्रही किसे चुना था? विनोबा भावे जी को। तो अक्टूबर 1940 में गांधी जी ने कुछ चुने हुए व्यक्तियों को साथ लेकर सीमित पैमाने पर सत्याग्रह चलाने का निर्णय लिया या निर्णय किया। और इस सीमित, सॉरी, हाँ सही है, जिसे सीमित इसलिए कहा गया या रखा गया कि देश में व्यापक उथल-पुथल ना हो। व्यक्तिगत सत्याग्रह करने वाले पहले व्यक्ति विनोबा भावे थे। इस एक्सप्लेनेशन को एक बार फिर से रीडिंग मार देते हैं। अक्टूबर 1940 में गांधी जी ने कुछ चुने हुए व्यक्तियों को साथ लेकर सीमित पैमाने पर सत्याग्रह चलाने का जो है निर्णय किया, और जिसे सीमित इसलिए रखा गया क्योंकि, क्योंकि देश में व्यापक उथल-पुथल ना हो जाए। व्यक्तिगत सत्याग्रह करने वाले पहले व्यक्ति थे आचार्य विनोबा भावे। तो ये मॉडर्न हिस्ट्री के थे 20 प्रश्न इंपॉर्टेंट, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। और इन प्रश्नों से जुड़ी एक्सप्लेनेशन या चीज़ें एग्जाम में बार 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 पूछी जाती हैं। यूपी के प्रीवियस ईयर के प्रश्न आपने उसे उठाकर देखे होंगे, तो इसी तरह के मिलते जुलते आपको सवाल जो है वो दिखाई देंगे वहाँ पर, और आगे भी पूछेंगे एग्जाम में। बाकी जिनको भी टेस्ट सीरीज चाहिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है मेरा, उस पर कॉल या WhatsApp आप कर सकते हो। धन्यवाद।